हरे कृष्णा। सो आप सभी का स्वागत है Mind Management प्रोग्राम में। आ, अभी हम इस जो पांच टॉपिक्स हैं उसके अभी हम एक्चुअली सेकंड टॉपिक पे ही हैं और इस सेकंड टॉपिक के सेकंड भाग में है। तो आज का ये विषय और चर्चा आगे बढ़ाने से पहले थोड़ा सा एक संक्षिप्त में रिकैप कर लेते हैं। आ, हमने अभी तक क्या पढ़ा है, क्या सीखा है और क्या विषय पे चर्चा चल रही है। तो सबसे प्रथम बात जो हमने जानी है वो ये, mind is the most powerful tool. अगर वही माइंड हमारे नियंत्रण में है तो हमारा वो सर्वश्रेष्ठ मित्र कहलाता है, और वही माइंड हमारे नियंत्रण के बाहर है, अनकंट्रोल्ड है, तो वो व्यक्ति का सबसे बड़ा दुश्मन कहलाता है। आज हर व्यक्ति, नॉट आज, इन जनरल हर व्यक्ति आनंद या खुशी की खोज में लगा हुआ है समय की शुरुआत से। परंतु आज पर्टिकुलरली टुडे व्यक्ति उस खुशी को, उस आनंद को अपने से बाहर खोजता है। अलग-अलग भौतिक इच्छाओं की पूर्ति करके, अलग-अलग भौतिक चीज़ों को प्राप्त करके इत्यादि इत्यादि, वो अलग-अलग चीज़ों में, व्यक्तियों में, जीवों में, कभी किसी को कुत्ते से प्रेम होता है तो किसी को दूसरे जीव मनुष्य से प्रेम होता है। Some are plant lovers, some are tree lovers, some are bird lovers, some are snake lovers. अलग-अलग प्रकार के लोगों को प्रेम और आसक्ति होती है। किस लिए? क्योंकि उनको लगता है उससे उनको आनंद प्राप्त होगा, और क्योंकि उनकी एक एक्सपेक्टेशन है कि वो सामने वाली चीज़ मुझे आनंद देगी, खुशी प्रदान करेगी। परंतु <clears throat> दुनिया का नियम ऐसा है कि कुछ समय बाद वो आनंद मिलना ख़त्म हो जाता है। और फिर जो हमारी एक्सपेक्टेशंस हैं जब पूर्ण नहीं होती हैं तो फ्रस्ट्रेशन होना शुरू हो जाता है। कितने लोगों को एक्सपीरियंस है ये? आज मैं दोपहर में बैठे हुए अपने भक्तों के संग ऐसी बात कर रहा था। <clears throat> जब एक बालक या बालिका स्कूल में होते हैं तो बड़ा ही उनको आशा, हाँ, उनको ये एक आशा दिखाई जाती है, ये बताया जाता है कि जब आप बड़े होंगे, पढ़ लिख कर आपकी जॉब लगेगी तो बहुत ही जीवन आनंदमय रहेगा। कितने लोगों ने ये सुना या था? And we all worked hard toward that goal, I will get a job. जब आपको जॉब लगी, जब आप इंटरव्यू में गए, बड़े ही नर्वस रहे होंगे पहले इंटरव्यू में। इंटरव्यू उसके बाद जब इंटरव्यू का रिजल्ट आया और आपको वर्बली या आपको लेटर के थ्रू जब आपको बोला गया you are selected, how many of you felt like flying in the sky, right? How many of you had the same feeling after working for that company for two months? <laughs> Yes or no? जब आपको जॉब ऑफर मिला तो you felt like वाह, this is the highest thing, this is the best thing that can happen to me in this life. पर प्रश्न बनता है क्या वो कितने समय तक वो रहा? आ, दो महीने, तीन महीने हो सकता है, एक हफ्ते के बाद ही वो आशा चूर चूर हो जाए। तो कहने का मतलब ये है, भगवद गीता का ज्ञान, शास्त्रों का ज्ञान हमें सिखाता है, ये जो व्यक्ति आनंद की जो उसकी चेष्टा, जो इच्छा है, जो उसकी वास्तविक इच्छा है, वो उसके बाहर नहीं, उसके अंदर ही उसको प्राप्त होती है। पर अनफॉर्चुनेटली आज का जो समाज जिस प्रकार से हमारी शिक्षा प्रणाली वो हमें यही सिखाती है, अलग से जितना अधिक से अधिक व्यक्ति प्राप्त करेगा उतना ही वो खुश रहेगा। ऐसा नहीं, अगर ऐसा होता तो क्यों प्राचीन काल से प्रथा चलती आई है। <clears throat> Shankaracharya केवल आठ नौ साल के थे जब उन्होंने संन्यास ले लिया था। माधवाचार्य केवल नौ दस साल के थे। रामानुजाचार्य सिर्फ दस ग्यारह साल के थे, संन्यास ले लिया था। संन्यास का मतलब क्या है? आज व्यक्ति को जो जो सिखाया जाता है कि जिस जिस चीजों से उसे सुख प्राप्त होगा, संन्यास मतलब उन सबसे त्याग लेना। Yes or no? All material comforts, all bodily comforts, all personal comforts, all relationships and everything, renunciation from all that. तो या तो वो पागल होना चाहिए तभी तो जीवित रहा, या तो दो साल का सुसाइड कर लेना चाहिए। ये मैं गलत फंस गया। And you look in the lives of any one of them, मैं तो कुछ ही का नाम लिया है प्रमुख का, पर ऐसे तो अनेक अनेक उदाहरण हैं जिन्होंने आजीवन संन्यास धर्म का पालन करा एंड उनको देखकर लोगों को अपने जीवन में प्रेरणा मिलती थी। और इनमें से कोई भी एक ऐसा व्यक्ति नहीं रहा जिसने संन्यास जीवन का पालन किया हो और बड़ा ही निराशाजनक जीवन व्यतीत करा हो, या लोग उनको देख के निराश हो जाते हैं। लोग आजकल सक्सेसफुल लोगों को निराश हो जाते हैं, उनकी शक्लों पे ऐसा बारह बजा होता है ना, ऐसी दुखी हालत होती है उनकी। So I am just giving you a contrast and an example help you understand कि एक्चुअल सुख कहाँ है, वो व्यक्ति के अंदर ही प्राप्त होता है और उसके रहस्य, उसके ज्ञान के बारे में हम इस Mind Management के माध्यम से चर्चा कर रहे हैं। अगर व्यक्ति का मन नियंत्रण में है, is the best of the friend, भगवान श्री कृष्ण भगवद गीता के छठे अध्याय के चौथे और पांचवें श्लोक में करते हैं। और इस चीज को समझाने के लिए मैंने आपको कुछ उदाहरण दिए ताकि आप उस पर थोड़ा चिंतन करें। Where is the actual happiness lies?
और आप जिस समाज में Vedic culture the most advance civilization, और वहाँ देखा जाए तो कितने लोग संन्यास, कितने लोग ब्रह्मचारी। एक्चुअली जो ब्रह्मचारी प्रथा जो आज आप ISKCON के उसमें देखते हैं, ये बड़ी हाल ही में शुरुआत हुई है। ये श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर ने इस प्रथा को स्टार्ट करा। पहले ऐसे नहीं हुआ करता था। पहले ब्रह्मचारी जीवन वो होता था जो स्टूडेंट लाइफ होती थी, और उसके बाद डायरेक्ट संन्यास या गृहस्थ। पर आज अध्यात्म जो जीवन है, स्टूडेंट लाइफ, आज ज़्यादातर लोगों की 20-21 साल के बाद शुरू होती है। इसलिए भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर ने उनको ट्रेनिंग दे, देने के लिए ब्रह्मचारी जीवन इंट्रोड्यूस करा। वरना पहले 5 या 7 साल की उम्र, 5 से 7 साल की एवरेज उम्र बताई जाती है जहां लड़कों को गुरुकुल भेजा जाता था। They were called as brahmacharis. और वो गुरु के आश्रम में रहते थे 18, 20, 25 साल तकरीबन, जितना समय रहना है। और जब उनको लगता था कि उनको संन्यास लेना है, संन्यास ले लेते। कुछ को पहले ही पता चल जाता था, चाहे वो 9 हो, 10 या 11 साल के, तो तब से संन्यास ले लेते। That was a point. Yes, one Okay, so question is asked, what is the difference between a being a brahmachari and a sannyas? आज के तारीख में एटलीस्ट ISKCON के दृष्टिकोण से देखा जाए, there is no difference in that way. Uh, <clears throat> दोनों ही प्रचार कर रहे हैं, uh, but technically there is a difference. One is a student life, one is said to be fully renounced. तो ब्रह्मचारी ऑर्डर के अनुसार अगर व्यक्ति कुछ समय के बाद उसको लगता है कि अब मुझे शादी कर लेनी चाहिए, that is allowed and that is not condemned. But अगर कोई संन्यास आश्रम की तरफ बढ़ जाता है, which is said to be the final ashram, उसके बाद कोई मुड़कर फिर वापस पीछे देखता है तो फिर उसको एक पतन के अनुसार देखा जाता है कि उस व्यक्ति का पतन हो गया है। बट ब्रह्मचारी जीवन से अगर व्यक्ति फिर अगर गृहस्थ आश्रम की तरफ जाना जाता है तो it's not seen as a fall down और condemnable, because that's a student life. पर वही ब्रह्मचारी और वही उस ब्रह्मचारी जीवन व्यतीत करते हुए अगर सेवा भी उसी प्रकार से हो रही है, गुरु के आश्रम में रह के, ब्रह्मचारी आश्रम मतलब ब्रह्मचारी अकेले नहीं रहते, गुरु के आश्रम में गुरु के अनुसार रहते हैं और वो सेवा करते जा रहे हैं, तो एक प्रकार से सन्यासी का जीवन है। परंतु जब वो ऑफिशियली ले लेते हैं, then there is no way of turning back, because society में कल्चर एस्टैब्लिश है, अदरवाइज वो कुछ मतलब ही नहीं रहा ना करके। That's, that's the point. So let's start our discussion. We'll start, uh, with a story of a sage. How many of you remember? Uh, last time सुना होगा, but कुछ है नहीं तो मैं विस्तार से जाऊंगा।
एक व्यक्ति थे जिनकी अध्यात्म जीवन की तरफ इच्छा जागृत हुई और सोचा कि मैं भी अध्यात्म जीवन का पालन करूंगा। तो चले गए घर बार छोड़कर, आए हिंजेवाड़ी के जंगलों में और मिलते हैं वहाँ पे एक ऋषि मुनिवर से। अपनी कौन सी नदी है यहाँ पर? मुंशी, हाँ मुल्ला, मुल्ला नदी के पास उसके तट पर एक वृक्ष के नीचे उनको एक साधु मिलते हैं, बोलते हैं हे गुरुवर मुझे बताइए अध्यात्म जीवन में मैं कैसे सफलता प्राप्त कर सकता हूँ। तो उनको ज्ञान देते हैं, शिक्षा देते हैं और कुछ समय के बाद वो साधु मुनिवर उस अपने नए शिष्य को हिंजेवाड़ी में बहने वाली मुलशी रिवर के पास उसको छोड़ के चले आते हैं। बोलो मैं आता हूँ अभी बद्रीनाथ की यात्रा करके छः से आठ महीने या एक साल दो तीन साल के अंदर जितना भी समय के बाद तुमसे तब आके मिलूंगा, तुम इस प्रकार से अपना ध्यान मेडिटेशन लगा के रखे रहना। तो क्योंकि ये सब कुछ त्याग दिया था तो सब कुछ ही त्याग दिया था, सिर्फ एक कोपिन था, अंडरवेयर, नथिंग एल्स, ये नो अदर पोजीशन। तो इनकी दिनचर्या कैसे होती थी? सुबह उठे, प्रातःकालीन में ब्रह्म मुहूर्त समय में नदी में स्नान किया, आकर बैठ जाते थे ध्यान मग्न होकर घंटों घंटों तक। कुछ दिन ऐसा चला, सब कुछ ठीक ठाक था। फिर कुछ दिनों बाद उनका एक दोस्त आता है और दोस्त आके बोलता है, भाई you know सिर्फ एक कपड़ा, तू नहाने जाता है, नहाने जाने के बाद तू जो बाहर आता है तेरे पास एक ही कपड़ा है, you have just under one in a garment. तो उसको तू हमेशा ही चिंता में रहता है, मैं उसको सुखाऊंगा तो फिर नग्न बैठना पड़ेगा और उसको पहनूंगा तो फिर शरीर को परेशानी होगी। तो दोस्त कहता है भाई ऐसा क्यों नहीं करता तू, एक और कपड़ा लिया ना, एक और इनर गारमेंट लिया, शांति से बैठ के ध्यान मग्न करना, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये ब्रह्मचारी कहते हैं हाँ सही बात है, क्यों नहीं, मैं एक और ले आता हूँ, शांति से मेरा ध्यान लगेगा, क्योंकि अगर मैं वहाँ कपड़ा डालता हूँ तो मैं चिंता में रहता हूँ, कहीं घूमता घामता आ गया व्यक्ति तो क्या होगा, और गीले कपड़े पहन के बैठा हूँ तो परेशानी होगी। तो कुछ समय में वो दूसरा कोपिन लेकर आ जाते हैं, जीवन बड़े शांति से चलता है। सुबह उठते हैं, नहाते हैं, कोपिन को पेड़ की शाखा पर डाल देते हैं, वो सूखता रहता है, ये अपना नया फ्रेश कोपिन पहन के बैठ के इनकी तपस्या ध्यान मग्न होकर चल रही है। कुछ दिनों के बाद फिर इनका ध्यान टूट जाता है। क्यों? अभी एक चूहा आ गया वहाँ। तो जैसे ही ब्रह्मचारी सुबह उठ के इस प्रकार से कृत करें तो चूहा आके वहाँ पे पेड़ पे सूखते हुए इनके कोपिन को खतरता, तो वहाँ पे ची ची की आवाज़ आती, तो बेचारे का ध्यान मग्न हो जाता, क्योंकि प्रॉपर्टी तो एक ही थी, पोजीशन एक। अब उनको थोड़ी आसक्ति तो हो ही जाती है, अगर वो चलेगी तो मेरा क्या। तो फिर इनका दोस्त आता है, बोलता है अरे तुम्हारा फिर ध्यान टूट रहा है, बड़ी सरल बात है, चूहा है दुखी कर रहा है, कोई बात नहीं, बिल्ली ले आओ।
बिल्ली आएगी, चूहे को भगाएगी, कोपन सूख जाएगा, तुम्हारे दो कोपन बने रहेंगे, तुम बड़े शांति से ध्यान मग्न रहोगे। ऑल राइट, कुछ समय तक ध्यान चलता है शांतिपूर्ण तरीके से। कुछ दिनों के बाद फिर बिल्ली आवाज करने लगती है, म्याऊं म्याऊं म्याऊं, तो फिर उसका ध्यान टूट जाता है। फिर उसका दोस्त आता है, बोलता है अरे क्यों परेशान हो रहे हो, तुम बिल्ली तो ले आए, और बिल्ली को दूध भी तो पिलाना चाहिए। अब जब तक उसको कुछ खिलाओगे पिलाओगे नहीं तो तुम्हारी सेवा कैसे करेगी। तो दोस्त ये ब्रह्मचारी बोलता है तो मैं क्या करूं, बड़ा सरल बात है, एक गाय ले आओ। तो गाय लेकर आ जाता है। अब उसके पास गाय है, गाय दूध देती है, दूध वो बिल्ली को देता है, बिल्ली चूहे को भगाती है, उसका एक कोपन सलामत। तो कुछ समय तक सब ठीक चलता है, ध्यान कर पाता है। कुछ दिनों के बाद अब गाय आवाज करने लगती है, तो फिर उसका ध्यान टूट जाता है। फिर उसका दोस्त आता है, बोलता है अरे तुम इतने चिंतित क्यों हो? बोले देखो भाई अब गाय आवाज कर रही है, मैं क्या करूं? तो बोलते हैं अरे भाई गाय को भी तो देखभाल वाला कोई चाहिए, तुम तो आठ आठ दस दस घंटे तक ध्यान मग्न रहते हो, उसको कोई घास खिलाना ना चाहिए, उसकी गर्दन पे हाथ लगाने वाला चाहिए, कोई देखभाल के लिए तो चाहिए। तो ये ब्रह्मचारी पूछते हैं मैं क्या करूं? बोले कोई बात नहीं, एक पत्नी ले आओ, तुम शांति से बैठ के ध्यान मग्न रहना, पत्नी गाय की सेवा करेगी, दूध निकालेगी, बिल्ली को पिलाएगी, बिल्ली चूहे को भगाएगी और तुम्हारा कोपन बचा रहेगा। तो बोलता है ठीक है, शादी कर ली। शादी करने के बाद कुछ दिन सही सलामत उसका ध्यान चलता है, मेडिटेशन चलता है। कुछ दिनों के बाद जैसे ही सुबह उठकर इस प्रकार से ध्यान करने बैठता है, तो अभी तक तो बादल गरज रहे थे, आज बरस जाते हैं। और यहाँ उसकी पत्नी आके उस पर ऐसा चीखा चिल्ली करती है, बदमाश कहीं के, मेरे घर वाले क्या सोचेंगे, कैसे व्यक्ति से मेरी शादी कर दी है, खुद तो सब कुछ छोड़ छाड़ के आप बैठे हुए हो, मुझे घर चाहिए, मुझे गाड़ी चाहिए, मुझे रहने के लिए जगह चाहिए, जाओ काम करो। आके वो IT office यहाँ ज्वाइन कर लेता है हिंजवाड़ी में, IT park में। कुछ समय के बाद उसके गुरु मुनिवर आते हैं और गुरु देखते हैं अरे यहाँ इस मुलशी रिवर के, इस नदी के तट के पास तो भाई मेरा एक पेड़ हुआ करता था, वृक्ष था, यहाँ पर तो मैं ध्यान किया करता था, यहाँ तो बंगलो बन गया है, अच्छा खासा बड़ा बंगलो। तो जैसे ही उसके गुरु वहाँ पहुँचते हैं तो वहाँ पे एक मेड होती है, मेड से बोलती है इस घर का मालिक कौन है? वो मालिक को बुलाती है तो मालिक पता चलता है उस गुरु का शिष्य, जो कुछ समय पहले वहाँ उनसे प्रार्थना करके आया था कि मुझे अध्यात्म जीवन का पालन करना है। तो objective was clear, vision was clear, but why he got distracted? He wanted to progress in his spiritual life. He already gave everything and he ended up getting a job in IT again, which he left. What was the reason? Who was a friend? Who was a friend of this sadhu or this monk जिसके कारण उसकी स्थिति हुई? What's the answer? Mind.
Have you had experience मन के संग चर्चा करते हुए? How many of have experience और have had that mental talk? बैठे बैठे खाली दिमाग, शैतान का दिमाग, कुछ ना कुछ मंथन चलता रहता है, कुछ ना कुछ ख्याल आता रहता है। So that's a point. More we hear to this mind, the more a living entity becomes distracted. शुरुआत तो वहीं से हुई ना। अब उसको ये सब जो झमेला हुआ केवल उसके एक एडिशनल कूपन के चक्कर में, और जब भी उसके जीवन में परेशानी आई उसने किसकी सलाह सुनी? अपने मन की। और जो मन उसका जब ऑलरेडी नियंत्रण में नहीं है, वो ध्यान में इसलिए बैठा है ताकि उसका मन उसके नियंत्रण में आ जाए, पर उसने गलती करके अपने उसी दुश्मन मन पे भरोसा करके मन की बात को सुन लिया, इसलिए आज उसका उस प्रकार पतन हो गया। So that's a very simple example in a story. So यहाँ ये जो दोस्त था उसका ये मन था, और जिस कारणवश इस व्यक्ति इस प्रकार से गुमराह हो गया। So point and second point is, जब व्यक्ति अध्यात्म जीवन या स्पिरिचुअल लाइफ में आगे बढ़ना शुरू करता है, he has to very carefully discriminate between the instructions of his mind, the instructions of his guru, sadhu, shastra. And इस स्टोरी को याद रखिएगा हमेशा। अगर व्यक्ति जब जब अपने मन के अनुसार अपने जीवन के महत्वपूर्ण निर्णय लेता है, there are a lot of chances that will be not in his favor. क्योंकि मन हमेशा इस, uh, you know, sitting in that, with that intention, कब आपको इस मार्ग से डिस्ट्रैक्ट कर दें। सोचिए आप कई सालों तक, कई जन्मों तक किसी एक व्यक्ति की गुलामी करते आए हों और आज से आपने उसकी गुलामी करनी छोड़ दी, तो लगता है आपका वो मालिक आपको छोड़ देगा? वो मालिक जो आपको अनेक अनेक जन्मों से आपका शोषण करता आया हो, His only objective was to exploit you, and suddenly you stop obeying to that master. Do you think that master will leave you? So mind, which has been accompanying with us, we have already spoken about how the mind accompanies the soul in the next life. वो माइंड जिसको हम इतने जन्मों से, ना जाने अनेक अनेक जन्मों से सुनते आए हैं, मानते आए हैं, और आज हम जब अध्यात्म जीवन की शुरुआत करते हैं, भक्ति मार्ग से जुड़ते हैं, तो आज हम उसकी सुनना बंद कर दें तो लगता है कि वो आसानी से छोड़ देगा। इसलिए जब व्यक्ति अध्यात्म जीवन की शुरुआत करता है तो उसको एक्सपीरियंस होता है कि mind is becoming more agitated. That's the only reason. क्योंकि आपने उसकी गुलामी करनी छोड़ दी है तो इसलिए वो और एग्रेसिव हो जाता है। And that is a point. इसलिए भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, the mind can be foe or friend. उदाहरत आत्मनात्मानं नात्मानवसादयत आत्मैव हि आत्मनो बंधुर आत्मैव रिपुर आत्मनः। तो हमने पिछले सत्रों में छह प्रकार के वायरसेस की बात करी थी, काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मात्सर्य। आज तीन प्रकार के डिसीजेस की बात करेंगे। The three diseases. Of course, there can be many, but I'm just again highlighting the state of mind. 3C formula. C for complain, compare and criticize.
कितने लोगों को इस वास्तव वास्तविकता या रियलिटी का एहसास है कि हमारा मन ज़्यादातर तरीके से ही करता है। कंपेयर करना दूसरों के संग, कोई अगर अधिक प्रगतिशील है तो फिर कंपैरिजन में चले जाना, कंप्लेन करना, अरे मुझे नहीं मिला, मेरे संग कितना बड़ा अन्याय हुआ, और दूसरों के अंदर दोष देखना। यस और no? This is a common disease like this. So let's let's take an example of it. But सोचिए अगर आपका मन इस स्थिति में है, क्या व्यक्ति कभी खुश रह सकता है? जब आप सामने वाले व्यक्ति को देखें जिसके पास आपसे अधिक है या आपसे अधिक सुखी है, तो खुश होने की जगह आप फिर दुखी हो जाएंगे, क्योंकि मन कंपेयर करना शुरू कर देता है, कंप्लेन करना शुरू कर देगा। और साथ ही साथ अगर कोई आपसे छोटा हो या कम सक्सेसफुल हो तो क्रिटिसाइज करना शुरू कर देता है, हाँ या ना? कोई अधिक महान है तो कंपेयर एंड कंप्लेन, मुझे नहीं मिला, और कोई उतना सफल नहीं जितना आप सफल हो तो क्रिटिसाइज करना, ये लोग तो बिल्कुल बेकार है। अगर किसी की मानसिक स्थिति इस प्रकार से है तो सोचिए कैसे व्यक्ति कभी खुश रह सकता है। किसी भी अवस्था में वो चले जाए, हर जगह उसको दोष आए नजर आएगा या वो खोट निकालेगा। And let me give you some classic examples. Compare Surpanakha की कहानी, मैं विस्तार से नहीं जाऊंगा, आप सब जानते हैं। उसके सर्वनाश का कारण ये कंपैरिजन ही था। शूर्पणखा राम को देखती है, मोहित हो जाती है भगवान राम की खूबसूरती और सौंदर्य को देखकर, और राम के सामने प्रकट होती है एक बहुत खूबसूरत नारी का वेश बनाकर राम से कहती है कि मैं आपके संग विवाह करना चाहती हूँ। राम कहते हैं मैंने तो पतिव्रता, एक पत्नी व्रता का व्रत लिया है, बट मेरा भाई अकेला है, you want you can approach him. Lord Ram was taunting actually. तो Surpanakha was so mad because of lust, तो उसने सोचा ठीक है छोटा भाई भी इतना बुरा नहीं है, we can try with the younger brother. She turned to Lakshman, तो बोली कोई बात नहीं लक्ष्मण तुम भी चलोगे, you know I am fine with you also. तो लक्ष्मण कहता है अरे बिल्कुल भी नहीं, मैं ऑलरेडी मैंने व्रत ले रखा है कि मैं यहाँ सीता और राम की सेवा में लगा हुआ हूँ, मुझसे शादी करके तो तुम सिर्फ दुखी रहोगी, क्योंकि मुझसे शादी करोगी तो तुम्हें सीता और राम की दासी बनना पड़ेगा। तो बोली अरे ये तो मुझे बिल्कुल तैयार नहीं है, मैं तो अपने भोग करने के लिए आई थी, किसी की सेवा करने के लिए थोड़ा आई थी। तो जब देखा राम लक्ष्मण इस प्रकार से उसके संग, लक्ष्मण कहते हैं तो इसलिए जाओ तुम राम को दोबारा से प्रसन्न करने का प्रयत्न करो। तो जब उसको समझ आता है कि मैं टेनिस बॉल की तरह एक कोर्ट से दूसरे कोर्ट में फेंकी जा रही हूँ, तो उसको क्रोध आ जाता है और समझ जाती है दोनों राम लक्ष्मण मुझे क्यों नकार रहे हैं, क्योंकि सीता उस समय उस कुटिया से बाहर निकलती है और जब सीता की सौंदर्य को देखती हो तो समझ जाती है कि अगर किसी के पास सीता जैसी पत्नी होगी तो कभी भी कोई व्यक्ति, चाहे वो कितनी खूबसूरत लड़की क्यों ना हो, उसके प्रति आकर्षित नहीं होगा। तो सोचती है ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी, अगर मैं सीता का कत्ल कर दूं तो फिर राम शायद मेरे प्रपोजल को एक्सेप्ट कर ले। तो इस कारण शूर्पणखा सीता के ऊपर हमला कर बैठती है, जिसको देख के भगवान राम लक्ष्मण से कहते हैं इसकी नाक काट दी। नाक काटने का कारण क्योंकि क्षत्रिय कभी नारी के ऊपर वध नहीं करते हैं, पर क्योंकि उसने हमला करा था तो दंड देना वाजिब था, तो इसलिए उसकी नाक काटी गई थी। और उसकी स्थिति का कारण क्या था? सिर्फ ये एक भोग भावना, जिसके कारण ये कंपैरिजन, वो मुझसे अधिक खूबसूरत है इसलिए मुझे वो एक्सेप्ट नहीं कर रहे। And that's a whole beginning of what happened afterwards. Second, complain. आप देखें दुर्योधन कितना ही उसको कुछ क्यों ना मिल गया, वो हमेशा सिर्फ कंप्लेन। ऑफ कोर्स कंपेयर का भी उदाहरण इसमें आता है, कंपेयर कंप्लेन गोज टुगेदर। हमेशा ही दुखी रहता था। जब कृष्ण के कहने पर धृतराष्ट्र राज्य को दो भागों में बांट देते हैं, खांडवप्रस्थ, इंद्रप्रस्थ। खांडवप्रस्थ क्या था? रेगिस्तान, बंजर भूमि। वो पांडवों को दी जाती है, पर पांडव वहां जाकर अपनी मेहनत से, खून पसीने से उस जमीन को एक बड़े घने जंगल में बदल देते हैं। फिर राजसूय यज्ञ होता है, उसमें युधिष्ठिर महाराज सफल होते हैं। अब जब राजसूय यज्ञ हुआ था, उसके अनुसार सभी प्रदेश के, सभी देश के राजाओं को युधिष्ठिर महाराज के अधीन होना था, टैक्स भरना था। पर युधिष्ठिर महाराज ने कौरवों को या धृतराष्ट्र को उसके लिए, he is not, you know, in other words, Dhritarashtra did not have to do it. Yudhishthira Maharaj had given an excuse to Dhritarashtra, which means Duryodhan by no means had to bow down in front of Yudhishthira Maharaj. Yudhishthira Maharaj चाहते तो वो करवा सकते थे, वो नहीं करा था क्योंकि they were a family member, respect was given. Yet Duryodhan was not happy. Yudhishthira Maharaj Dhritarashtra उनके पुत्रों को सबको न्योता देते हैं राजसूय यज्ञ के लिए, और राजसूय यज्ञ की सफलता को देखकर दुर्योधन इतना द्वेषी हो जाता है, इतना दुखी हो जाता है, वो अपने पिता से आके कंप्लेन करना शुरू कर देता है कि पिता कुछ भी हो जाए, you know, शिशु शिशु कह रहा हूँ, Shakuni, Duryodhan and Karna made a plan कि कैसे उनसे सब कुछ छीन लिया जाए। तो कहाँ से शुरुआत हुआ? Now tell me this thing, अगर युधिष्ठिर महाराज खांडवप्रस्थ के राजा रहते, धृतराष्ट्र के बाद दुर्योधन हस्तिनापुर के राजा रहते, तो क्या अगर आप में से जितने लोग युधिष्ठिर महाराज के चरित्र को जानते, क्या कभी युधिष्ठिर महाराज या अर्जुन, नकुल, भीम, सहदेव, क्या कभी हस्तिनापुर पर हमला करते? यस और नो? Completely no. Duryodhan सुख शांति से राजा बना रहता, अपना राज्यकाल निभाता, अपने परिवार को संभालता, प्रजा को संभालता, कभी उसकी मृत्यु का कोई कारण बनता? उसके कारण जो साठ करोड़ लोग मारे गए, कभी वो मृत्यु के कारण बनते? केवल उसके इस मानसिक विकार के द्वारा इतना बड़ा युद्ध हुआ। कंप्लेन।
आगे क्रिटिसाइज, शिशुपाल का उदाहरण आता है। भगवान से इतना घृणा करता था, जब भी मौका मिलता था उनमें द्वेष निकालना शुरू कर देता था। फॉल्ट फाइंडिंग की ब्यूटी ये है, जब व्यक्ति फॉल्ट फाइंडिंग से पीड़ित होता है, सामने वाला इंसान चाहे भगवान क्यों ना हो, पर ये व्यक्ति उनके अंदर भी दोष निकाल लेता है। जो सब दोषों के परे हैं उनके अंदर भी अनेक दोष नजर आ जाते हैं। तो सोचिए, इस शिशुपाल को कृष्ण के अंदर सौ प्रकार के यूनिक दोष नजर आ गए। हम you know कहते हैं दामोदर अष्टकम, ही रोट शक्ताष्टकम, उसने सेंचुरी का you know he wrote poem. खड़े खड़े राजसूय यज्ञ के समय में सौ प्रकार के विकार या दोष निकाल दिए जिसके अंदर किसी भी प्रकार का दोष नहीं होता। एंड उस क्रिटिसाइज का फल क्या हुआ, अंत में जाकर भगवान श्री कृष्ण जिस प्रकार से उन्होंने प्रतिज्ञा ली थी कि अगर शिशुपाल कभी मेरे अंदर सौ दोष निकालेगा तो तब मैं उसका वध करूंगा, उस प्रकार से उसका वध हुआ। तो आप देखें ये जो तीन मानसिक स्थिति हैं, complain, compare, complain and criticise, जो मेरे ख्याल से कोई भी व्यक्ति क्यों ना हो वो सब इसको एग्री करेंगे, हमारे संग ये स्थिति रहती है। सोचिए ये तीनों ही चीज या इनमें से एक भी चीज व्यक्ति के जीवन को पूर्ण रूप से बर्बाद कर सकता है। यस और नो? सो हमारा जो चर्चा चल रहा है इस सत्रों के द्वारा वो यही चल रहा है कि कैसे अपने मन को नियंत्रण में लाया जाए और मन की दशा को सुधारा जाए। जब तक मन का विकार समाप्त नहीं होगा तो जो मैंने शुरुआत में कहा था कि सुख हमारे बाहर नहीं है, वो खुशी और वो आनंद हमारे अंदर है, वो तब तक हमें प्राप्त नहीं होगा। इसलिए व्यक्ति जब अध्यात्म जीवन का शुरुआत या पालन करना भी शुरू करता है, तो मैंने जो स्टोरी ऑफ अ सेज बताई थी, अगर वो गुरु साधु शास्त्र के अनुसार जीवन नहीं व्यतीत करता है और मन के अनुसार व्यतीत करता है तो उसका उस प्रकार विचलित हो जाना वाजिब है। सो आइए आज के इस सत्र के बारे में थोड़ा देखते हैं, पार्ट टू। तो हमने पिछले सत्र में दो चीज़ों की बात करी थी, दो थीम्स थी। पहली थी consequences of no mind management. Mind management and mindfulness is the title of the topic. तो अगर Mind Management कोई नहीं करता है तो क्या होगा, उसके लिए हमने आपको eight stages, you know, stages of fall down का चर्चा करा था। और दूसरा how to manage your mind. संक्षिप्त में there are eight steps of internal dialogues जो होते हैं, जिसके बारे में चर्चा करी थी। इन अदर वर्ड्स, किस प्रकार से मन किसी चीज के प्रति आसक्त हो जाता है और फिर उसका पतन हो जाता है, जहां वो व्यक्ति को मजबूर कर देता है गलत कृत करने के लिए। उसके लिए भगवान श्री कृष्ण भगवद गीता के दूसरे अध्याय के सिक्सटी सेकेंड और सिक्सटी थर्ड वर्स में इस रहस्य को स्पष्ट करते हैं। मैं आपको उदाहरण के रूप में समझाता हूँ, पिछले सत्र में चर्चा कर चुके थे।
For example let's say college student है या स्कूल स्टूडेंट है, उसका कल फाइनल एग्ज़ाम है, पर उसकी अभी तैयारी और पढ़ाई नहीं हुई है और वो इस समय अपने कोचिंग इंस्टीट्यूट से वापस आ रहा है और उसको पढ़ने के लिए बहुत पढ़ना है। He knows अगर मैंने स्टडी नहीं करी तो आई मे फेल, बट रास्ते में आते आते उसको बाहुबली का part three new launch new release का पोस्टर नज़र आता है। बाहुबली उसकी बड़ी फेमस प्रसिद्ध पिक्चर रही है जिसको बहुत वो पसंद करता है और उसको उस पिक्चर का पोस्टर नज़र आता है। तो मन निश्चित रूप से जब उस पोस्टर के तरफ जब व्यक्ति की आँखें पड़ती हैं तो फिर चिंतन शुरू हो जाता है, ओहो पार्ट थ्री आ गया, कितने समय से मैं इंतजार कर रहा था। कॉन्टेम्पलेशन शुरू होता है कि वाह, this will be a fantastic movie, right? सब शुरू हो जाती है, मेंटल डायलॉग शुरू हो जाता है, ओ वाह, will be so great, so exciting. So this is called as imagined happiness. So हमारा मन, mind is very expert in creating an situation of imagined happiness. For example, सोचिए इंडिया पाकिस्तान का फाइनल मैच है, let's say Indians are watching it. जो जो बैठ के टीवी देख रहा है उसके मन में ऑलरेडी एक उत्साह बना हुआ है, इंडिया जीतेगा तो कितना मजा आ जाएगा, राइट और no? Everyone sits down with that intention. तभी जब वो इंटेंशन या जब वो इच्छा पूर्ण नहीं होती तभी वो क्रोधित हो जाते हैं इतना। अगर आप न्यूट्रल मूड में देखते हैं तो हारते जीते कोई फर्क नहीं पड़ता, बट आप इतनी एक्सपेक्टेशन लगा के बैठे हो because you have already imagined India will be victorious, पर जब वो नहीं जीतती है तब इतना मन दुखी होता है, तब इससे लोग अलग-अलग प्रकार की हरकतें करना शुरू कर देते हैं। So mind is very expert in creating this imagined happiness. तो शुरू हो जाता है, अरे कितनी बढ़िया मूवी होगी, पहला भाग दूसरा भाग भी सुपर हिट था तो ट्रिपल हिट होगी, इसको तो देखना ही चाहिए। तो मन में जब ये चिंतन शुरू होती है तो धीरे धीरे ध्यायतो विषयान पुंसा संगस, उसके प्रति थोड़ी आसक्ति जागृत हो जाती है कि ये तो पिक्चर देखनी ही चाहिए, मजा आ जाएगा। तो कितनी देर से पढ़ रहा है, you deserve a break, after all you are a human being, थोड़ी देर देख लेगा क्या होगा। और हर चीज शुरुआत होती है दो मिनट के ब्रेक से, राइट? सिर्फ दो मिनट के लिए मैं देख लेता हूँ तो क्या चला जाएगा, दो मिनट कब दो घंटे में बदल जाते हैं किसी को पता नहीं होता है। We all have an experience of it. Particular TV, I also remember my those days, दो मिनट के लिए खुलता था, कब दो घंटे निकल जाते थे। और आँखें तब, आँखें तब ब्लिंक होना भी बंद हो जाती हैं। वैसे तो आँखें बड़ी फड़कती रहती हैं, पर टीवी के सामने बैठ जाए तो आँखें बंद होनी भी बंद हो जाती है। <laughs> तो ये अट्रैक्शन से शुरू होता है और उसके बाद धीरे धीरे ऑब्सेशन, You know obsession means मैं देख के ही रहूँगा। इरिटेशन चौथी स्टेज, नहीं हुआ, कोई देखता हूँ कैसे मुझे रोक सकता है, कोई बात नहीं, मैं अपने माँ बाप को सिखा लूँगा इत्यादि। ये हमने चर्चा करी तो इसलिए मैं ज़्यादा विस्तार से नहीं जा रहा हूँ। Then what happens next stage, delusion. तो आप पहले स्टेज, पहली जो चार स्टेजेस थी उसमें सबसे पहला मेंटल डायलॉग क्या होता है, आप करोगे तो बड़ा आनंद आएगा। और तीसरी स्टेज से शुरू जाता है, मुझे करना है, मुझे आनंद आएगा। So that third person becomes the first person. तो शुरुआत में जब चर्चा होती है तो मन आपसे बात करता है, बाद में आप मन बन जाते हैं। You identify so strongly with the mind, now it is not about mind enjoying it, now it is about I enjoying it. पहले तो मन कहता है मैं एंजॉय करूंगा, देखो तुम, फिर वो बन जाता है I enjoyed. इस प्रकार से this is a part of the psychology that happens. और धीरे धीरे स्थिति इतनी गंभीर होती चली जाती है, जब चिंतन बढ़ता रहता है उस विषय पे, व्यक्ति इतना आसक्त हो जाता है कुछ समय बाद वो अपनी बुद्धि को भी खो देता है। समझ, ये समझ निकल जाती है उसके दिमाग से कि अगर आज मैंने ये दो घंटे पिक्चर देखने में लगा दिए तो मैं निश्चित रूप से फेल हो जाऊंगा। वो सब भूल जाता है उस बारे में। और अंत में इस प्रकार से जब व्यक्ति सड़क पे गाड़ी चला रहा हो, बहुत जोर से बारिश आ रही हो, तो उसके सामने अंधकार छा जाता है, right? You can't see anything. उस प्रकार से उस व्यक्ति की स्थिति हो जाती है। अब जहां उसके, you know, there are generally two voices, one says do it, other says don't do it. That is generally intelligence, and it is the mind who pushes you to do the wrong thing, and it is intelligence that, that tells you don't do it. कुछ समय बाद बुद्धि नाशात, वो इंटेलिजेंस की भी आवाज़ बंद हो जाती है, एंड then प्रणश्यति। तो इस बारे में हमने चर्चा करी थी। So that's a process of victimization. तो अगर हम Mind Management नहीं करते हैं, इस प्रकार से व्यक्ति का पतन होता है। और कुछ चीज़ों को लेकर ये आ, कुछ हमारी जो आदतें जो बन चुकी हैं अब, उन चीज़ों को लेकर ये प्रोसेस ऑफ विक्टिमाइजेशन तो इतनी जल्दी होता है, हमें पता भी नहीं चलता हो रहा है। पर जो कोई नई हैबिट अगर व्यक्ति पैदा करता है उस समय इसको ये समझ आ सकता है कि हाँ, ये कैसे स्टेप बाय स्टेप मेरी स्थिति का पतन हो रहा है। So that was the first point we discussed last time. Second point was how to manage the mind. मन को आप कैसे नियंत्रण में कर सकते हैं, तो मैंने बताया था नॉलेज एक्वायरिंग सेंसेस जो होती हैं, कान, नाक, आंख, tongue and sense of touch, इसके द्वारा हमारे मन को ज्ञान प्राप्त होता है। तो अगर हम इन पांचों इंद्रियों को अच्छा ज्ञान प्राप्त करेंगे तो हमारी मन की स्थिति पॉजिटिव पैदा होती है। और इन्हीं पांच नॉलेज एक्वायरिंग सेंसेस के द्वारा हम अगर नेगेटिविटी कलेक्ट करेंगे तो मन उतना ही दुखी होता है। जैसे महाराष्ट्र में कहीं पे आजकल कहीं दंगे चल रहे थे, त्रिपुरा के कुछ किस्सों पर अमरावतिया करके। So I just in the morning I read the heading, so it was said it is a fake news, don't believe the fake news. So I don't know details, but what mostly would have happened, कुछ लोगों ने कुछ न्यूज़ पढ़ी कि हमारे जाति के लोगों के संग अन्याय हुआ है।
उन लोगों ने, दूसरे धर्म के लोगों ने हमारे जाति के या हमारे धर्म के लोगों के संग अन्याय करा है। And what that created, because that was a negative message and that created negativity and anger. ना जाने ना रिसर्च करे या पता करे सही है गलत है। And what was the reaction? Anger. तो किस प्रकार से हम अपनी पांच इंद्रियों को उपयोग करते हैं ज्ञान प्राप्त करने में, उस प्रकार हमारे मन का आ, विकास होता है। आज क्यों ज़्यादातर व्यक्तियों का मन दुखी है या मन इस प्रकार से काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मात्सर्य, ये तीन प्रकार की बीमारी जो आज हमने चर्चा करी थी, क्यों उससे इतना पीड़ित रहता है? Let me ask this question before I make a point. How many of you agree आज की समाज या आज की प्रजा, आज की जो पीढ़ी है, वो पहले की पीढ़ी के कंपैरिजन अधिक नाखुश है? How many of you agree today's generation is far greater dissatisfied or unhappy than the previous generation? Raise your hand. 100%. हमारे ऑनलाइन श्रोता, what do you think? Yes or no? You can type in into the chat box so I understand आप लोग को भी क्लियर हो रहा है। Hare Krishna. So that's the point. अब ये बताइए, जब आपके पास आधुनिक आ, या कंफर्ट का अधिक सुविधा उपलब्ध है, पहले जब गर्मी होता था तो कूलर में, या कूलर से पहले पंखा, या उससे पहले पंखा भी नहीं जब था, तो सोचिए गर्मी में लोगों की कितनी हालत ख़राब होती होगी, राइट? पर फिर भी आप कह रहे हैं कि वो लोग हमसे अधिक सुखी थे। It does not make sense ना, doesn't make sense, it's a contrary. How do you reconcile this conflict? कारण ये है, हमारे शरीर को कंफर्ट ज़्यादा मिल गया है, पर हमारा मन अधिक से अधिक डिस्कम्फर्ट हो गया है। So our body has become comfortable, but our mind has become far much more uncomfortable. पहले क्या था, mind was comfortable and the body was able to deal with some discomfort. तो आप देखिए, आपकी खुशी या आनंद का पैरामीटर आपके शरीर को अधिक से अधिक उसको you know देखभाल करने से नहीं, हमारे मन का संरक्षण करने से और मन का सही विकास करने से प्राप्त होता है। Think about the next generation, which means आपके बच्चे, आप उनको देखेंगे और अपनी स्थिति को देखेंगे तो there is a lot of difference. आप जब बड़े हो रहे थे, आपका अपने माता-पिता के संग व्यवहार या समाज के संग जो मिलना जुलना था, उसमें और आपके जो आज की जो जनरेशन है उनका आपके संग व्यवहार और समाज के संग उठने बैठने में बहुत अंतर है। यस नो? आप लोग हो सकता है अपने समय में स्कूल या कॉलेज जाते थे तो बस में बैठ के जाते थे। आप में से कितने के बच्चे आज बस में बैठ के जा सकते हैं? <laughs> Think about it, how many are even used to it, can even think of it.
इतना सब कुछ कंफर्ट, मटेरियल कंफर्ट दे दिया है। But how many of you think today's generation is more prone to complaining and expressing, I would say, uh, being more ungrateful than the previous generations? Yes or no? हाँ, हमारे जब हमारा जब बचपन था, हम पे कितनी सुविधा उपलब्ध थी, कितना हमारे बर्थडे पार्टीज होते थे, कितना बर्थडे गिफ्ट्स मिलते थे। Think about it. I don't know how many of you. मेरा तो एक भी नहीं हुआ। मेरे बर्थडे के नाम पे हर, हर बर्थडे पे मेरी माँ हवन करा के मुझे हवन के वहाँ बिठा देती थी घंटे घंटे तक, और मैं धुआँ फूकता रहता था। <laughs> सुबह शुरू होता था, 10 या 9 बजे हवन होता था, 2 बजे तक हवन चलता रहता था। पता नहीं पंडित जी आके मंत्र बोलते रहते थे। और वहाँ पे ना उस समय टेबल फैन होता था, टेबल फैन घूमता था, घूम के जब मेरी डायरेक्शन में आता तो सारा धुआँ मेरे ऊपर आता था। <laughs> शाम तक बैठे बैठे काला उठ के उठता था मैं। तो मुझे समझ नहीं आया ये चलता क्या था, क्यों हवन होते थे, क्या कारण था। सो नॉट इवन वंस। आज बच्चों के लिए बर्थडे पार्टी सेलिब्रेट होती है, रेस्टोरेंट बुक कराते हैं, कितना खर्चा नहीं करते माँ बाप। बट ये do you find today's generation is little more trouble? वो इसलिए क्योंकि जो पांच इंद्रियां हैं, you know, knowledge acquiring senses, आज उनको जो ज्ञान दिया जा रहा है वो वैसा नहीं है जो हमें प्राप्त हुआ था। How many of us were exposed to internet? और आज अगर देखा जाए, जो problem is not with the generation, problem is not with the person, the problem is with the sources of knowledge, जहां से उनको ज्ञान प्राप्त होता है। इस कारणवश आज की जनता या आज की पीढ़ी अधिक से अधिक दुखी है। And that's the point about it. तो that's what we had discussed. We have to be very careful of this thing. So this was subject matter that we discussed, uh, last time. So प्रश्न बनता है, अभी जो नॉलेज एक्वायरिंग सेंसेस हैं, राइट, तो हमने पिछले सत्र को यहाँ समाप्त करा था। तो प्रश्न बनता है इस इंद्रियों को कैसे हम नियंत्रण कर सकते हैं। तो भगवान श्री कृष्ण भगवद गीता में कहते हैं जो इंद्रियां होती हैं बड़ी ही बलशाली होती हैं। प्लीज रिपीट आफ्टर मी। इंद्रियाणाभिचरतां यन्मनो अनुविद्यते तदस्याहरति प्रज्ञां वायुर्नावम इवाम्भसि। सो कृष्ण कहते हैं, as a strong wind sweeps away a boat on the water, even one of the roaming senses on which the mind focuses can carry away a man's intelligence. मतलब क्या है? I'll translate that.
जैसे न्यूज़ में खबरें आती हैं, एक व्यक्ति ने एक औरत के संग बस, बदतमीजी करी। If I translate that in a shastric language, in a technical language, a man misbehaved with a woman, we can translate in this context in the language like a man or Mr. X, let's call it, in the presence of sense object, Miss Y lost control of his senses. <laughs> You, you see the technical thing? यहाँ sense object के opposite gender. So in the presence of the opposite gender, he lost control of his senses and he behaved in an animalistic way. तो यहाँ बताया गया, भगवान कह रहे हैं कि जो इंद्रियां इतनी शक्तिशाली हैं, अगर एक इंद्रिया भी भटकी तो व्यक्ति का सर्वनाश हो सकता है। जैसे कि मछली, मछली को कैसे पकड़ा जाता है? उसकी मछली का विकार होता है उसकी जिह्वा, right? Food, they tie a food, put into the river, और जो नूज होता है उसमें कांटा लगा होता है और कांटे में चिपका होता है खाना, उसके लिए जो भी होता है। मछली जाती है, खाना देख के जिह्वा लगाती है, उसकी जीभ अटक जाती है, right? So fish gets caught because of the weakness of his tongue. Elephant बहुत शक्तिशाली है, मनुष्य उसको पकड़ता कैसे है? तो पकड़ने का तरीका क्या है? फीमेल एलिफेंट आ, को उस प्रकार से ट्रेन करा जाता है। फीमेल एलिफेंट जाती है मेल एलिफेंट के पास, gives a sense of touch, and male elephant gets so agitated that he begins to chase after the female elephant, and female elephant is trained. तो इस प्रकार से वो जंगल में होती जाती है, तो वहाँ पे ऑलरेडी एक प्लांट डिच होता है जिसको घास से कवर करा जाता है। तो that female elephant goes by the side, but this male elephant goes in the straight and falls into the ditch. इतना बलशाली शक्तिशाली हाथी एक सेंस ऑफ टच पे नियंत्रण ना होने के कारण, कमजोर होने के कारण वो फंस जाता है। उसी प्रकार से हनी बी, हनी बी उसकी चोच या उसकी जो आ, वो होती है इतनी नीडल के, we can close it now, no one come, वो इतनी स्ट्रांग होती है, जब कमल का फूल रात को दोबारा से बंद होता है, now that honey bee can make a hole if he wants in the tree also, but वो इतनी आ, सुगंध से मग्न होती है कि वो भूल जाती है उसके पास जो शक्ति है उसका उपयोग करना। और उस प्रकार जब वो कमल का फूल बंद होता है सूर्यास्त होने के बाद, वो उसमें बंद होकर मर जाती है। इस प्रकार से आप हर चीज़ का उदाहरण दे सकते हैं, जैसे कि सांप, सांप को कैसे पकड़ा जाता है?
आ, वो कहते हैं बीना नहीं, सॉरी, वो बीन, बीन बजा के, राइट? वो इतना उससे मग्न हो जाता है कि जहाँ से आवाज आती है चला आता है, फंस जाता है। तो आपके कान हो गए, नाक, सुगंध, हिरन। हिरन कैसे पकड़ा जाता है? सुगंध के कारण, musk deer, right? He chases after like that. तो इस प्रकार से अलग-अलग जानवर की मृत्यु का कारण क्या है? फायरफ्लाई। फायरफ्लाई क्यों मारा जाता है? उसकी आंखों के कारण। जहां पे उसको अग्नि नजर आती है दौड़ता चला जाता है, right? You seen those fireflies on the moth, they get burnt. अगर जब याद होगा, जब हम ऑयल का लैंप यूज करते थे तो उसके अंदर बहुत सारे आ जाते थे। वो अपनी आंखों की कम, you know, आंखों की कमजोरी के कारण they get so attracted to the fire, they get burnt. तो यहाँ पे ये पांच अनेक अनेक जानवर का उदाहरण लिया जा सकता है जिनके सर्वनाश का कारण उनकी एक एक इंद्रियां हैं। पर इन चौरासी लाख योनियों में एक ऐसा जानवर है, एक ऐसा जीवन है जिसकी पांचों इंद्रियां कमजोर हैं। क्या है उस मनु-, जानवर का नाम? मनुष्य। एक नहीं, पांचों खतरनाक कमजोर हैं। और आज का समाज इस प्रकार से डिजाइन किया गया, आज का एजुकेशन, आज का सोशल मीडिया, आज की मार्केटिंग, जो आपकी इन इंद्रियों को और कमजोर बनाती है। हर समय व्यक्ति इस प्रकार से, तो सेंसेस are to powerful, इसलिए कहा गया है, आ, एक philosopher, uh, okay, I forgot his name. Anyways, he made a very interesting point. There was a famous talk, uh, where there was a debate with His Holiness Radhanath Maharaj. There this point was made, uh, by this famous philosopher of America. He said, the world today faces far greater and widespread threat from weapons of mass distractions, not destruction. Generally, लोग सोचते हैं nuclear weapon are the greatest threat. No, the greatest threat to the mankind is weapons of mass distractions. What is the greatest weapon of mass distraction आज की तारीख में? Social media like? Social media is a big definition. There was a news, there was a news clipping, I don't know how much is it true. An Indian man living in America had hired a lady. And the job task of the lady was to slap him any and every time he opens a Facebook. I read the headline. Is that a factual story?
No, that's a real. That, but that news is uh, from 2012.
Okay.
But it got viral just now because uh, Elon Musk uh, put that's a real.
But that's a real story. So what is the real story? An Indian man hired a lady to remind him to give up his Facebook addiction by slapping him. <laughs> So Facebook, Instagram is, I believe, is a, the prominent addiction today, and other things. What else?
Netflix, over the air they call it OTA, something they call it, right? OTT. What is that? Over the something, OTT transmission, you know, whatever you call it. A platform, online, some entertainment, all this kind of thing. So उस प्रकार से we have to be very, very careful. Uh, you know, a nice message in the picture. Stop looking at your phone. Learn to look around you. We are too much caught up with like this. So इसलिए भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, learn to control your senses. Please repeat. यदा संहरते चायं कूर्मोऽङ्गानीव सर्वशः इन्द्रियाणि इन्द्रियार्थेभ्यस् तस्य प्रज्ञा प्रतिष्ठिता। One who is able to withdraw his senses from sense objects as the tortoise draws its limbs within the shell is perfectly fixed in perfect consciousness. तो इसलिए Mind Management और माइंड को नियंत्रण करना हमारा डिपेंड करता है हमारे इंद्रियों को हम किस प्रकार से नियंत्रण कर पाते हैं। और भगवान श्री कृष्ण यहाँ पे टॉर्टोइस का उदाहरण देते हैं। जैसे ही उसके ऊपर खतरा आता है या senses any danger, draws his limbs within the shell. उसी प्रकार से we all have to become a sage of a steady mind. What does it mean? जब भी हमें लगे कि हमारे इंद्रियों के प्रति खतरा है, withdraw yourself. For an example, अगर आज के तारीख में आपको आपके, आपके दोस्त बोलते हैं let's go for a party, let's go and we'll go to a restaurant and we'll drink and eat whatever, तो हो सकता है आपकी इंद्रियों पे थोड़ा नियंत्रण कम हो, कहना मुश्किल हो। पर जब व्यक्ति ये Mind Management की जो टेक्निक्स हमने चर्चा करी है पहले, अगर उसका पालन करना शुरू करता है तो you see कि उसी स्थिति को आज आप बेटर हैंडल कर सकते हैं। या तो आपके पास एक कारण होगा उनको मना करने का। अगर आप जाते भी हैं, रेस्टोरेंट में बैठते भी हैं, हो सकता है आपका फेवरेट नॉन वेजिटेरियन डाइट या फेवरेट अल्कोहलिक ड्रिंक सर्व हो रहा हो, और फिर भी आप क्या कहेंगे, no, I am happy with lemonade and a salad. I mean, you definitely experience this. अगर नहीं करा तो you see this, this change, and this is how we learn to manage our mind. तो उसके लिए सबसे पहले इंद्रियों को आ, नियंत्रण करना सीखना पड़ता है। सो, इसलिए हमारे शास्त्रों में तरीका दिया गया है, if you want to control your mind, begin with controlling senses. Sense control मतलब सेंसेस को प्योरीफाई करना। सेंसेस को प्योरीफाई करने के लिए इसलिए कहा गया है विग्रह सेवा करना, भगवान की सेवा करना, प्रसादम भोग बनाना। उस प्रकार से ये इंद्रियाँ का शुद्धिकरण होता है। साथ ही साथ नाम जप करना। ना नाम जप करना, chanting of the holy names of the Lord. Like कई बार लोग पूछते हैं क्यों मुझे हाथ में बीट पकड़ के चैंटिंग करनी, क्या मैं अकेले बैठ के नाम जप नहीं कर सकता? And many times they argue that when I chant by without beads, I chant more attentively. No, that's your hallucination. But actually, your sense of touch will get purified when you begin to chant on the beads. And not only sense of touch, लोग दूसरा कहते हैं हमें बोल बोल के को करना है, क्या मैं मन मन में चैंटिंग नहीं कर सकता? No, you have to speak loudly. Why? Because that your sense of hearing gets purified. क्या मैं आंखें बंद करके चैंटिंग कर सकता हूँ? नहीं, चैंटिंग बाद में शुरू होगी, नींद पहले आ जाएगी। So how can we chant? You can keep a photo of the deities in front of you in the beginning. तो आपकी देखने की जो ये इंद्रिया है उसका शुद्धिकरण होगा इस प्रकार से। So if I ask you, successful mind management depends on two options. Meditation, कई कई प्रकार के मेडिटेशन बचाए जाते हैं, तो Mind Management में मदद करते हैं, no doubt, no doubt about it. और else practice of ABCD formula. You remember ABCD formula? Association of saintly men, reading books, C for chanting, D for Krishna Prasadam, diet. So my question to you, among these two, which is the most powerful way of managing mind? Meditation करना या ABCD का पालन करना? ABCD formula, why? Because meditation is part of the ABCD formula, but along with that, there is also management of your senses, control of your senses, association of sadhus, reading of books, you acquire knowledge. उस प्रकार से. Yes, meditation. That's the reason I said that becomes part of your. Sometimes लोग कहते हैं कि हमें साधु की जरूरत नहीं है, हमें शास्त्र रत्न की जरूरत नहीं है, मेडिटेशन करेंगे। There are a lot of meditation camps happens, right? जहाँ लोगों को बताया जाता है कि ऐसे आंख बंद करके बैठो, ध्यान में रहो, पर उनको कभी ये नहीं बताया जाता क्या सुनना चाहिए, क्या पढ़ना चाहिए, क्या आहार होना चाहिए। कभी बताया जाता है? There is no information or knowledge given in terms of what should be your आहार, what should be you know your vision in terms of आपको क्या देखना चाहिए, क्या सुनना चाहिए, क्या पढ़ना चाहिए। That's never ever discussed about. But आपको ध्यान सिखाया जाता है। And there are a lot of organization that do it. No, that will not give you success. क्यों? क्योंकि इंद्रियां फिर भी व्यक्ति के नियंत्रण में। इसलिए ऐसे लोग जो मेडिटेशन सिखाते हैं आपको कभी भी इंद्रियों को कंट्रोल करने के लिए नहीं बोलेंगे, कभी भी नहीं बोलेंगे चार नियमों का पालन करो।
Can they ever tell you to follow four regulated principles? कि उन्होंने आपको कभी इंद्रियों को नियंत्रण करना ही नहीं सिखाया, तो आपको कैसे बोल सकते हैं चार नियमों का पालन करो? They will never say. Even the so called famous gurus on the YouTube channels these days, they will speak about everything. They will speak great philosophy, but you will never ever hear no meat eating, no intoxication, no gambling, no illicit sex. They'll have no audience. Because उन्होंने वो बोल दिया तो उनका जो प्रोडक्ट बिकता है वो बिकना बंद हो जाएगा, because by practice of that product they will not be able to do it. See, if I say you take to the process of chanting, you do this ABC formula, आप कुछ समय में ये चारों चीज़ों को पालन कर पाएंगे। सो my product या जो भी मैं आपको दे रहा हूँ उसका टेस्ट क्या है? सक्सेस। जब जो मैंने आपको प्रॉमिस करा अगर वो रिजल्ट मिलेगा तभी तो उसका वैलिडिटी है। तो इसलिए वो कभी इस बात पे कभी भी चर्चा नहीं करते। यहाँ तक कि नॉन वेज के बारे में पूछो तो वो घुमा फिरा के कुछ ना कुछ आंसर देते हैं। They will never tell you directly stop eating meat. So meditation से नहीं, इंद्रियों को नियंत्रण करना बहुत महत्वपूर्ण है। इसलिए ABCD formula, that's what we had discussed to practice ABCD. So that is the very first point of the mind management. तो अभी तक हमने तीन चीज़ों पे चर्चा करी है। अगर कोई व्यक्ति Mind Management का पालन नहीं करता है तो क्या होगा, किस प्रकार से उसका पतन होता है, बार बार वो डिस्ट्रैक्टेड रहेगा। आ, पिछले बार अल्कोहलिक का एग्जाम्पल दिया था, इस बार एक स्कूल स्टूडेंट का एग्जाम्पल दिया था। आ, उसको पता है मैं फेल हो जाऊंगा, फिर भी वो डिस्ट्रैक्ट हो जाता है, वॉचेज अ मूवी। दूसरा चर्चा था how to do mind management. तो मन का विकास कैसे होता है या मन का पतन कैसे होता है, पांच नॉलेज एक्वायरिंग साइंसेस को, सेंसेस को आप कैसे ज्ञान देते हैं उसके अनुसार निर्धारित होता है। So change what you read, change what you hear, change what you look at it, इन सब प्रकारों से। और तीसरा चर्चा करा था Mind Management करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज़ क्या है। Mind Management के सबसे पहले हमें अपनी इंद्रियों को नियंत्रण में करना सीखना पड़ेगा। तो इसके लिए रेगुलेशंस बताए गए हैं। सुबह उठना, प्रातःकालीन उठना, ये इंद्रियों के लिए कठिन होगा, कठिनाई पड़ेगी। इंद्रिय मीन शरीर, ये कठिन होगा, पर जब आप ऐसी तपस्या करते हैं तो उससे उनका शुद्धिकरण होता है। And that's how you regain control on your senses, body and then mind. और अब आखिरी विषय, and a quick, uh, subject matter. Now, अभी तक हमने ये बात करी है कि हमारा जो अस्तित्व है वो तीन स्तरों पे है, शरीर, मन, आत्मा। प्रश्न बनता है ये शरीर, शरीर और ये मन एक दूसरे से कैसे इंटरेक्ट करते हैं। तो मॉडर्न साइंस के अनुसार वो बॉडी तो ग्रॉस है, मन को मॉडर्न साइंटिस्ट और साइकोलॉजिस्ट वो स्पिरिचुअल मानते हैं या सटल मानते हैं। सटल मतलब मन को आप पकड़ नहीं सकते, it's not tangible, body is tangible. So there was a French scientist by the name of de Sacrets. उन्होंने 18वीं सदी में एक प्रश्न उठाया and he coined a new problem, mind body interaction. ये कैसे होता है? And it is a million dollar question जिसका जवाब साइंटिस्ट के पास अभी तक नहीं है। मन शरीर के संग कैसे उसका इंटरेक्शन होता है। जो मैंने आपको इंटरेक्शन बताया तो ड्रैगन ड्रॉ करके, वो भगवद गीता के अनुसार था। That's not modern science, understand it. So how does the mind and body interaction, that's the whole point. So सबसे पहले, to whom does the body belongs? ये शरीर किसको बिलोंग करता है? Now let me give you a little background. What is a mind body problem? क्योंकि इतना तो मॉडर्न साइंटिस्ट और साइकोलॉजिस्ट को भी पता है, जो भी होता है वो मन के अनुसार होता है। For example, if I ask you raise your hand, when your mind processes that and agrees to that, will raise. And when you don't want to agree and you say no, मैं नहीं सुनूंगा, तो which means mind have rejected it, you will not raise your hand. Yes or no? तो अतः मन जब एग्री करता है तभी शरीर काम करता है, राइट? तो जब मन निर्देश देता है शरीर काम करता है। पर प्रश्न ये बनता है मन और शरीर का रिलेशनशिप कैसा है? Because मन कोई भौतिक चीज नहीं है। जब वो भौतिक चीज नहीं है, so what is a communication channel, how does it happen, किस प्रकार से कम्युनिकेशन होता है, उसके बारे में चर्चा हो रही है। ये सिर्फ पहला प्रश्न है। I will go more into the question. So let's begin with very first question to understand this. To whom does the body belong? शरीर है और मन है, तो ये शरीर किसको बिलोंग करता है? अकॉर्डिंग टू, कल भी मैं चर्चा कर रहा था इस बारे में कल के प्रोग्राम के अंत में, according to law of any state, any country, उनके अनुसार ये शरीर मेरा है, I am the controller. And how many of you actually believe I am the controller? To lot of extent I feel like I am the controller. मेरा मन करा तो मैं उठ जाऊंगा, जब मेरा मन करा मैं सोने चला जाऊंगा। Our day-to-day experience also strengthens this idea that I am the controller of the body. And the law of state also says, so अगर कोई व्यक्ति इलाज के लिए जाता है तो डॉक्टर उसकी बॉडी पर कुछ नहीं कर सकता जब तक उस बीमार व्यक्ति का उसको सिग्नेचर, उसको परमिशन मिलेगा। He cannot operate the patient unless the patient signs or the guardian of the patient in a case of underage, guardian of the patient gives a written permission to a doctor to do an operation or a surgery. So हमारा खुद का experience and the law of the state or the government tells us I am the owner of the body. If I am the owner of the body, then I should be the controller also. Yes? Owner का मतलब क्या होता है? ओनर का मतलब मैं नियंत्रण कर सकता हूँ ना। ओनर का मतलब ही क्या हुआ अगर नियंत्रण ना कर पाओ आप? So that's a second question. If everyone says I am the owner of the body, my experience also teaches me that I am the owner of the body. That is that correct, that I am also the controller of the body? So let's take a look at this question. Am I really the controller of the body? तो शरीर को नियंत्रण करने के लिए जो शरीर चलाता है, the basic system that manages our whole body is a nervous system, medical science के अनुसार। मेडिकल साइंस के अनुसार ये नर्वस सिस्टम में दो प्रकार की एक्टिविटीज होती हैं, एक सोमैटिक, एक ऑटोनोमिक। ऑटोनोमिक और सोमैटिक मीन्स वॉलंटरी। तो ये नर्वस सिस्टम दो प्रकार से चलता है, एक वॉलंटरी एंड एक ऑटोनोमस बेस पे। मतलब क्या है वॉलंटरी? हाथ उठाना, you know, आ, बोलना, आ, कुछ सुनना चाहते हैं तो you know we can, you know all these are voluntary activities. Autonomous activities क्या है? हार्ट बीट, आंखों की पलकों का फड़कना, breathing, the filtration by the kidney or the lungs or the processing, the digestion of the food and many other things. These are called as autonomous activity. तो प्रश्न बनता है, everyone tells me I am the controller of the body. Now, if I am the controller of the body, at least, at least to be really the controller, I should have 50% control on my body, right? Share market के अनुसार देखा जाए, आपको कंपनी का ओनर कब कहा जाता है? When you have the maximum shares, at least 51% share or else the highest share, right? तो अभी यहाँ दो ही चीजें हैं, दो कंटेंडर हैं, ऑटोनोमस एंड वॉलंटरी। तो 51% activities are done by my desire, then I can be called as a controller. If less than 50%, even if it is 49.99%, I cannot be called as a controller of the body then, right? Then the autonomous becomes a controller, and the question becomes, who makes it autonomous? <laughs> You know, who manages it? So, according to modern science, just like we talked about, you know, the heart beating, uh, ये हमारे अनुसार नहीं होती. The palpitating of the heart or the heart rate, even the body temperature हम maintain नहीं करते हैं. This all is happening. The lungs keeps oxygenating, the kidney keeps filtering. Who is all doing this? So there are so many activities which are happening within us which are not done by us. So we cannot by any means can be called as a complete controller. तो कोई कहता है नहीं, हो सकता है गलती से इन इंद्रियों, इन क्षमताओं के ऊपर मेरा नियंत्रण नहीं है, मैं इनके ऊपर अपना नियंत्रण प्राप्त करना चाहता हूँ। तो सोचिए आपके इन सभी चीज़ों में से अगर एक चीज़ के ऊपर भी आपको अधिक नियंत्रण दे दिया जाए, जैसे कि रेस्पिरेशन। सोचिए कल सुबह से रेस्पिरेशन आप अपनी इच्छा के अनुसार करेंगे। अगर आपको ऐसे आपका रेस्पिरेशन होगा, can you ever fall asleep? सो गए तो उठोगे नहीं, क्योंकि रेस्पिरेशन बंद हो जाएगा, है ना? When you are sleeping, literally unconscious state ना। तो इस प्रकार से एक पेशेंट था यूरोप में जिसको अपने रेस्पिरेशन को खुद कंट्रोल करना था, और जब उन्होंने डॉक्टर को दिखाया तो there was a doctor by the name of Ondine. उन्होंने उस स्थिति को नाम दिया ऑनडाइन्स कर्स सिंड्रोम, और उसका टेक्निकल नेम था congenital central hypoventilation syndrome. He called it as a curse. He did not call it as a blessed syndrome. Why curse syndrome? The reason is very simple. The picture above speaks for itself. The child has a tube going through the nose, going through the mouth, because now he has to do his breathing. But you cannot do your breathing by yourself. So therefore, uh, autonomous, you know, a system has been created for him so that breathing happens autonomously. So हम चर्चा कर रहे थे, अगर हम बॉडी के कंट्रोलर हैं, जैसे law of the state tells us, we should have at least 51% activities under our control. According to modern science, we only have, how much does anyone know? How much percentage of autonomous and voluntary activities are there? According to medical science, we only have 5% activities of the body are done by, and केवल शरीर के 5% एक्टिविटीज मनुष्य के द्वारा करी जाती हैं, 95% it happens automatically. Who is the controller now? Am I really the controller? No, not really. So कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न. If you're not conscious, then how can we be exclusive controller of the body? हमें तो पता भी नहीं है हमारे शरीर के अंदर क्या-क्या चल रहा है, तो how can I be controller? Who determines the rate of respiration, rhythm of heart, temperature of the body? कोई नियंत्रण करता है? Who determines this? Who destroys the microbes in the body? तो जिस बॉडी या शरीर के प्रति हम इतने अधिक आसक्त हैं, उसके ऊपर भी हमारा कोई कंट्रोल नहीं है। और यहाँ पे व्यक्ति दूसरों के ऊपर कंट्रोल दिखाने में लगा हुआ है, हाँ या ना? Everyone is trying to control the other things. So प्रश्न बनता है, शरीर पे तो हमारा कोई नियंत्रण है नहीं, तो इसका मतलब है क्या माइंड शरीर को कंट्रोल करता है? Valid question. हमारा प्रश्न चल रहा है how does a mind and body interacts. Mind की इच्छा होती है, शरीर काम करता है। तो हमने सबसे पहला प्रश्न उठाया, शरीर को कंट्रोल कौन करता है? तो हमने देखा, हमें बताया जाता है शरीर के मालिक हम हैं। <coughs> पर अभी हमने सीखा शरीर के मालिक हम नहीं है, क्योंकि हमारा केवल पाँच परसेंट शेयर है शरीर पर, पिचानवे percent is with something else. तो प्रश्न बनता है that something else is mind. Mind ही हुआ ना, और समथिंग एल्स कैसे होगा? So if it is that if your mind controls, मन के तीन फंक्शन बताए गए हैं, थिंकिंग, फीलिंग एंड विलिंग। तो जब व्यक्ति सोचता है, you know, and then feeling, the desire develops, I want to do it, and then he does it. तो मैं हाथ उठाना चाहता हूं, मैं हाथ उठाता हूं। तो जो भी व्यक्ति अब करता है उसके पीछे कुछ ना कुछ थिंकिंग होती है। Yes, mind is definitely involved. तो हम कुछ भी करते हैं उस हर चीज के पीछे हमारी कोई ना कोई इच्छा होती है, करेक्ट? तो मेरा प्रश्न बनता है, जो व्यक्ति पैरालाइज्ड है, सोचिए उसका लेफ्ट हैंड पैरालाइज्ड हो गया है, हाथ तो है, शरीर से जुड़ा हुआ है, शरीर से कटा नहीं है। तो अगर ये व्यक्ति, अगर उसका मन इच्छा करता है कि मैं अपने हाथ को उठाऊं, तो क्या हाथ उठेगा? If the hand can not move, then how can we say it is a mind which is controlling the hand? आपका हाथ शरीर में नहीं है तो बात अलग है। जब आपका हाथ आपके शरीर से जुड़ा हुआ है और फिर भी आपके कितने ही मन करने पर, you know, people say whatever your mind feels like, do it, you know, live your life, enjoy your life. जीवन ऐसे व्यतीत थोड़ा ना होता है। How much ever the mind of this person demands, he cannot lift his hand, he cannot move his leg, whatever part of the body that has got paralyzed. So प्रश्न बनता है, शरीर को नियंत्रण करता कौन है फिर? But what's the evidence? We don't want sentiments, we want evidence. अगर आप कहते हैं Supreme Personality of Godhead is a controller of the body, he is the medium through which the mind is able to interact, क्योंकि वही मन सीधा हाथ उठाने में काम हुआ है। Let me lift my right hand, done. Let me lift my left hand, not done. That is paralyzed. So who ensures that what mind is wanting gets executed by the body? Who is that? Nobody an answer. So let's take an answer from this, from Bhagavad Gita. Bhagavad Gita gives an answer. क्या आंसर है? बहुत खूबसूरत श्लोक है, प्लीज रिपीट आफ्टर मी। उपद्रष्टा अनुमंता च भर्ता भोक्ता महेश्वरः परमात्मेति चापि उक्तो देहेस्मिन् पुरुषः परः। उपद्रष्टा ओवरसीयर, अनुमंता, अनुमंता क्या होता है? परमिशन देना, अनुमति देना। उपद्रष्टा ओवरसीयर, अनुमंता, भर्ता आपका पोषण करता है, भोक्ता एंजॉयर, महाईश्वर, हर व्यक्ति के अंदर एक ईश्वर भाव या ईश्वर की प्रकृति है, पर ये कौन है? महाईश्वर, सब ईश्वरों का महा, सब ईश्वरों का मालिक कौन है ये? उसको परमात्मा कहा जाता है। परमात्मेति चापि युक्तो, और कहाँ विराजमान है ये? देहे अस्मिन पुरुषः परः। ये व्यक्ति हर जीव के शरीर में उसकी आत्मा के संग रहता है। क्या नाम है? परमात्मा। यही परमात्मा है जो उस व्यक्ति को उसके हर कृत के लिए आज्ञा देता है, और जो आप करते हो उस सबको वो देखता भी है। उसी के अनुसार आपको अपने कर्मों के फल, सजा या आपको अच्छे फल प्राप्त होते हैं। और जो भी है भरता आपका पोषण भी वही करता है, भोक्ता एंजॉयर भी वही है, हम नहीं है। So who does it all? Krishna. अभी हम जब भगवद गीता 20 दिन का प्रोग्राम, 18 दिन का प्रोग्राम 20 नवंबर से शुरू करेंगे तो इस विषय में और विस्तार से बात करेंगे पांचवें अध्याय के अंदर, three doers. So in essence जो हमारे शरीर का एक्चुअल मालिक, नियंत्रण जो करता है वो भगवान है, और वही ये भगवद गीता यहाँ डिक्लेयर करता है। और ये भगवान हमारी सभी इच्छाओं को पूर्ण करने के लिए ही is not obliged कि हम कुछ भी चाहें हमारी इच्छा की पूर्ति होगी। वो विषय दूसरा विषय है, उसको हम भगवद गीता के पांचवें अध्याय में जब शुरू करने वाले हैं पिछले अगले हफ्ते से, उसमें चर्चा करेंगे कि ये परमात्मा हमारी कुछ इच्छाओं को तो पूर्ति करता है, कुछ को पूर्ति नहीं करता है। हर जीव की अनेक अनेक इच्छाएं, पर कुछ इच्छाएं पूर्ति होती हैं, यस, सारी इच्छाएं पूर्ति नहीं होती। तो क्यों कुछ इच्छाएं पूर्ति होती हैं, क्यों नहीं होती, उसके लिए लॉ ऑफ कर्म आता है, उसकी चर्चा हम विस्तार से आगे करेंगे। परंतु भगवद गीता का उद्देश्य या इस, इस विषय का चर्चा करने का उद्देश्य सिर्फ यही नहीं बताना, या भगवद गीता का उद्देश्य सिर्फ यही बताना नहीं है कि ईश्वर या भगवान हमारे शरीर के कंट्रोलर हैं, पर भगवद गीता का उद्देश्य उससे भी अधिक है। और बताने का उद्देश्य ये है कि हमारा उस भगवान के संग संबंध क्या होना चाहिए। इसलिए कृष्ण भगवद गीता में कहते हैं, प्लीज रिपीट आफ्टर मी, मन्मना भव मद्भक्तो मदयाजी मां नमस्कुरु मामेव वैश्यसि सत्यं ते प्रतिजानो प्रियोसि मे। मन बना हर समय मेरा ध्यान लगाइए, मद भक्तों मेरे भक्त बनिए, मदयाजी माम नमस्कुरु मेरी आराधना, माम नमस्कुरु मेरे प्रति प्रणाम करिए, माम एवश्यसि सत्यम ते प्रतिजानो प्रियसि। इस प्रकार से व्यक्ति जब अपना जीवन व्यतीत करता है, I promise such a person becomes very dear. This is the objective of ABCD formula. भक्तों का संग लेना, शास्त्र का अध्ययन करना, भगवान का नाम जप करना, कृष्ण प्रसादम को ग्रहण करना, मतलब क्या है? भगवान के प्रति आसक्ति, भगवान की शरणागत होना। और भगवान की जब शरणागत होता है तो क्या प्राप्त होता है? अनन्या चिंतयन्तो मां ये जना परुपासते तेषां नित्याभियुक्तानां योगक्षेमं वहाम्यहम्। भगवान कहते हैं इस प्रकार से जो व्यक्ति मेरी पूजा आराधना मेरे संग संबंध जोड़ने का प्रयत्न कर रहा है, योगक्षेमं वहाम्यहम्, I protect whatever he has and I provide whatever he lacks. उस प्रकार भगवान भक्तों का संरक्षण करते हैं, मार्गदर्शन करते हैं। तो जब भक्त की इच्छा होती है कि मन पर नियंत्रण होना चाहिए, तो मन पर नियंत्रण करना हमारी क्षमता नहीं है। जब हम शरीर को नियंत्रण नहीं कर सकते तो सटल चीज मन को क्या नियंत्रण करेंगे, वो केवल भगवान की कृपा से ही प्राप्त होता है। तो इसलिए सही मायने में मेडिटेशन में तभी व्यक्ति सफल हो सकता है, अध्यात्म मार्ग में तभी सफल हो सकता है, यहाँ तक कि भौतिक जीवन में भी तब सफल हो सकता है जब उसको भगवान की कृपा प्राप्त हो। क्योंकि जब उसको भगवान की कृपा के माध्यम से शक्ति प्राप्त होगी तभी वो अपनी इंद्रियों और अपने मन पर नियंत्रण कर पाएगा। तो इसलिए हमारे, हमारे शास्त्र अध्ययन का उद्देश्य मन पर नियंत्रण करना नहीं है, एक बड़े सदाचारी व्यक्ति बनना हमारे जीवन का उद्देश्य नहीं है। हमारे जीवन का उद्देश्य है भगवान का अच्छा भक्त बनना। क्योंकि जब आप भक्त बनेंगे तो ये सब तो साइड बेनिफिट्स हैं, वो अपने आप स्वाभाविक रूप से हो जाएगा। Just by practicing devotion, Krishna will protect whatever we have and Krishna will provide whatever we like. तो ये Mind Management का जो सूत्र है, that is devotion to Lord. As we cultivate devotion to Lord, अपने आप हमारा मन और इंद्रियाँ अपने आप नियंत्रण में आ जाएंगी। तो आज इस सत्र को यहाँ समाप्त करते हुए we'll sing this very very beautiful song written by Shri Govind Das, जहाँ वो बताते हैं कैसे मन को अपने नियंत्रण में लाया जा सकता है। हरे कृष्णा। क्या नाम मृदंगा? ओके। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे। भजाहु रे माना श्री नंदनंदन नंदन अभय चरणार पिंदरे। भजाहु रे मन श्रीनंदनंदन अभय चरणारविंद रे। दुर्लभ मानव जन्म सत्संगे दुर्लभ मानव जन्म सत्संगे तारोह ई भवा सिंधुरे। तारोह ई भवा सिंधुरे। सीता आता बत बरिसाना इदिन जामिनी जागिरे। सीता आता बत बरिशाना इदिन जामिनी जागिरे। विफल सेविनु कृपण दुर्जना विफल सेविनु कृपण दुर्जना चपल सुखल बलागिरे। चपल सुखल बलागिरे। इधन यौवन पुत्र परिजन इति कियाछे परातीति रे। इधन यौवन पुत्र परिजन इते कियाछे परातीति रे। कमल दल जल जीवन तलमला कमल दल जल जीवन तलमला बजाहु हरि पद नीति रे। बजाहु हरि पद नीति रे। श्रवण कीर्तन स्मरण वंदन पाद सेवन दास्य रे। श्रवण कीर्तन स्मरण वंदन पाद सेवन दास्य रे। पूजन सखी जन आत्मनिवेदन पूजन सखी जन आत्मनिवेदन गोविंद दास अभिलाष रे। गोविंद दास अभिलाष रे।
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Two topics. Bhajao Remana. O mind, just worship the lotus feet of the son of Nanda, which makes one fearless. Having obtained this rare human birth, cross over this ocean of worldly existence through the association of saintly persons. Association. Day and night I remain sleepless, sufficient heat and cold, wind and rain. For a bit of flickering happiness, I have vainly served the wicked and miserly men. What assurance of real happiness is there in all of one's wealth, youthfulness, sons, and family members? This life is tottering like a drop of water on a lotus petal. Therefore, you should always serve and worship the divine feet of Lord Hari. It is a desire and great longing of Govind Das to engage himself in the nine processes of bhakti, namely hearing the glories of Lord Hari, chanting those glories and constantly remembering him and offering prayers to him and serving the Lord's lotus feet. Serving the Supreme Lord as a servant, worshipping him with the flowers and incense and so forth, serving him as a friend, and completely offering the Lord one's very self. Like that, Govindas ji composed, has composed this beautiful message. As I said, the whole culmination of the message of Bhagavad Gita or else on the topic of mind management is to understand who is Maha Ishvara. The Supreme Personality, as Bhagavad Gita teaches, is Paramatma from that particular verse, and Paramatma, as we know, is the Supreme Personality God Lord Shri Krishna. Mind control, sense control, whatever management control, everything has to be done that can be accomplished when one engages in Manmana Bhavakto Madhva, Manmana Bhava Madhbhakto Madhyaji Na Mam Namaskar. So one when takes to this whole ABCD formula, then everything follows on its own. So next time when we meet, this next time probably gonna happen to be in 2022.
So next week onward, there is a change of activity because December 14th is Gita Jayanti. So from next week, Saturday onwards, every evening, 5 to 6 p.m., 7 to 8 p.m., uh, every evening here we'll have Bhagavad Gita classes. 18 days starting from 20th November until 9th of December with 3 or 2 breaks every 6 chapters. There will be every evening online Bhagavad Gita classes for those who wish to watch online. Those who wish to come in person, they can come here. You may find me sitting here like this in the same pose, in the same location. <laughs> So we'll have this, uh, 18 days of Bhagavad Gita program. So all of you are requested, if in case, uh, you have not done it, in case you have done it, it's always good to repeat it. You all can join in for that. And after that, next year, when we meet again in 2022, we'll continue with the other three topics. The third topic of this series of discussion is hijack, जहां हम अब और टेक्निकलिटीज पे आएंगे। अब अभी आज बात करी थी मन और बुद्धि का, आ, रिश्ता कैसे होता है, हु डज कंट्रोल और नियंत्रण ऑफ इट। अब आगे चर्चा करेंगे किस प्रकार से इंटेलिजेंस माइंड और सेंसेस के अंदर इंटरेक्ट करती है। तो बहुत महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है जो भगवद गीता में विस्तार से चर्चा किया गया है। Will check it out next time whenever we meet for this particular discussion. All right, Hare Krishna. Jagat Guru Srila Prabhupada ki.